दोस्तों जिस तरह हमें जिन्दगी जीने के लिए भोजन की जरूरत होती है ठीक उसी तरह सेक्स यानि संभोग भी जरूरी है जीहां आपको ये जानकर हैरानी होगी कि महिला हो या फिर पुरुस एक स्वस्त सरीर को हपते में एक बार संभोग जरूर करना चाहिए और अगर ऐसा नहीं किया गया तो ऐसा सरीर कई तरह की बिमारियों का शिकार तो हो ही सकता है बलकि संभोग ना करने की ये समश्या उस व्यक्ति की जान भी ले सकती है कड़वा है मगर सच यही है और आज के इस वीडियो में खास आपके लिए संभोग से जुड़े कुछ ऐसे ही तथ्यों से परदे उठाए जाएंगे और इस सवाल का जवाब भी कि क्या होगा अगर जीवन भर संभोग ना किया जाए तो सबसे पहले बात करेंगे पूरसों की दोस्तों एक स्टड़ी के मताबित अगर कोई व्यक्ति संभोग से दूर रहता है तो उसके सरीर पर कई तरह के फिजिकल और मेंटल साइड इफेक्ट्स होते हैं बात अगर सारी रिक रूप से की जाए तो ऐसा सरीर सबसे पहले प्रोस्टेट कैंसर का सिकार हो सकता है वो बिमारी जिसमें पूरसों के जन्नाग यानी मेल जैनिटल्स कैंसर की चपेट में आकर खराब हो जाते हैं और वो इसलिए क्योंके एक व्यक्ति प्रकरती द्वारा निर्धारित किये गए कार ये संभोग को समय समय पर अंजाम नहीं देता हालंकि मैडीकल साइंस में इस बात का कोई ठोस पर मान तो नहीं है लेकिन डिसर्चर्स ये जरूर मानते हैं कि जो व्यक्ति अक्सर संभोग करते हैं या फिर हस्त मैथुन करता है उसे प्रोष्टेट कैंसर होने के चांच से जिनाके बराबर हो जाते हैं वहीं बात करें अगर एक महिला की जिने प्रोइश्टेट कैंसर जैसा तो कोई खत्रा नहीं होता लेकिन समय समय पर संभोग कर लेने से इनका मुतराश यानी ब्लैडर स्वस्त रहता है पर एक्सक्रेटरी सिस्टम संबंदित कोई भी बिमारी नहीं होती है जबकि इसके बिमारी की जड़ भले ही ना हो लेकिन ये ड्राइनेस महिलाओं में असांती और चिर्चड़ापन लाने के लिए काफी है जो दिखने में भले ही एक बिमारी ना लगे लेकिन असल में एक बहुत बड़ी बिमारी है दोस्तों जिस तरह हर चीज का एक सही समय होता है ये नि और शरीर स्वस्थ होने के बाद भी उनके जन्नांग काम नहीं करते उनमें किसी भी तरह की हरकत नहीं होती और तब जाकर पता चलता है कि संसार की अन्य इच्छाओं की प्राप्ति के चलते जाने अन जाने उनके सरीर में संभोग इच्छा का दमन होते चला गया और तब लोग संसार के अन्य सभी सुख तो प्राफ्ट कर लेते हैं लेकिन संभोग के सुख से वंचित रह जाते हैं वैसे अगर देखा जाए तो संभोग के वल एक सुख ही नहीं है बलकि आपके सरीर को अंदर से स्वस्थ भी बनाता है और वो कुछ इस तरह से कि दरजनों स्टडी जिस पश्ट रूप से इस बात को मानती है कि एक ऐसा व्यक्ति जिसके जिवन में संभोग की प्रक्रिया समान रूप से जारी रहती है उसके सरीर का बलड प्रेसर भी हमेशा कंट्रोल में रहता है जबकि इसके उलट इससे ना करने वाले व्यक्ति हाई या फिर लोग से भी काबू में किया जा सकता है लेकिन जो लोग संभोग की प्रक्रिया से पूरी तरह दूर रहते हैं उनके यह हार्मोन कभी-कभी उतेजना के उस इसतर तक भी पहुच जाते हैं जहां से व्यक्ति चिडचड़ा तो हो ही जाता है कई बार वो पागलू जैसा बरताओ भ जब माइक्रोस्कोप में देखा गया तो संभोग करने वाले व्यक्तियों के थूक में इम्मुनोगलोबिन A की भारी मात्रा पाई गई जबकि ना करने वालों में ये एंटीबोडी ना के बराबर ही मिली इम्मुनोगलोबिन A वही एंटीबोडी है जो आपके सरीर को मानसिक रूप ले ले किसी को पता भी नहीं चलता वैसे केवल स्ट्रेस ही नहीं संभोग से जीवन भर की दूरी एक और मानसिक समश्या भी खड़ी कर सकती है जिसका नाम है स्किन हंगर या फिर टच स्टारवेशन वह बिमारी जो किसी से सारीरिक संबंद ना बनाने के भा इस तरह की बिमारी होने के चांसे इसलिए भी बढ़ जाते हैं क्योंकि जिस तरह स्ट्रेस को कम करने के लिए हस्त मैथून या फिर मेडिटेशन का सहारा लिया जा सकता है वहीं स्किन की भूग को केवल सारीरिक संबंदों से ही मिटाया जा सकता है जिसका कोई अन्य विकल किया है ताकि दो लोग आपस में संभोग कर एक नए जीवन की उत्पत्ती कर सके और यही कारण है कि जो इस परंपरा को किसी भी वज़ा से तोड़ता है या फिर तोड़ने की कोसिस करता है तो फिर उसका असार उसके डीने पर भी पढ़ने लगता है और जो डीने खुद नए जीवन की उत्पत्ती का कारण हो अगर वही प्रभावित होने लगे तो उसका असर सरीर पर पढ़ना तो स्वभाविक ही है लेकिन दोस्तों इसका ये मतलब बिलकुल भी नहीं है कि जीवन भर संभोग ना करने से सरीर पर बुरा असर पढ़ना तय है क्योंकि दुनिय में कुछ मिथक भी है जिने इस वीडियो की माध्यम से तोड़ना जरूरी है जैसे कहा जाता है कि अगर एक महिला जीवन भर संभोग ना करे तो उसके जन्नांग बंद हो जाते हैं जबकि ऐसा बिलकुल भी नहीं है एक रिपोर्ट के अनुसार संभोग से दूर रहने वाल संभोग प्रकरती का नियम जरूर है लेकिन इस नियम का पालन भी व्यक्ति के दिमाग से ही होता है और दिमाग आपके आसपास मुझूद लोगों से ही चलता है यानि ये कहना गलत नहीं होगा कि अगर जीवन भर संभोग ना किया जाए तो क्या होगा जिसका जवाब है कि वही होगा जो आपने सोचा होगा तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सेर करना बिलकुल भी ना भूले तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए खुस रहे मस्तरे हस्तरे भगवान करे आप सभी का दिन सुब हो